स्वागत है आप लोगों का एक और नए वीडियो में। आज हम बनाने वाले हैं doll cake, step by step बनाने वाले हैं। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं, बिल्कुल सिंपल सा तरीका बताने वाला हूं आप लोगों को, और cake बहुत ही प्यारा बनता है। तो आप लोग इसी तरीका को इस्तेमाल करके आप भी Doll Cake बना सकते हैं बिल्कुल सिंपल तरीकों से, चाहे वो होम बेकर हो या कोई सा भी हो, आप इजीली बना सकते हैं Doll Cake. ये मेरा Doll Cake था ढाई के जी में, सो मैंने इसको वन के जी, वन के जी और हाफ के जी लिया है, साइड साइड से कट कर लिया है। गाइस बहुत ही ज्यादा नजदीक तो नहीं बोल सकते, मतलब फिर भी बहुत ही ज्यादा नजदीक है हम लोग वन के सब, वन हंड्रेड के सब्सक्राइबर को। तो प्लीज गाइस रिक्वेस्ट कर रहा हूं, जितना हो सके उतना शेयर कीजिए और जितना ज्यादा हो सके उतना ज्यादा सब्सक्राइब कीजिए और करवाइए प्लीज। हंड्रेड के सब्सक्राइबर पे बहुत ज्यादा, बहुत ही तगड़ा एक आप लोगों के लिए सेटअप की तैयारी कर रहा हूं मैं, सो प्लीज करवाइए। एनीवेज वीडियो में आगे बढ़ते हैं, थोड़ा सा cake के बारे में आप लोगों को बता देता हूं। ये था chocolate cake, जैसे लाइट chocolate cake मैं 99% तो लाइट ही बनाता हूं, इसलिए लाइट chocolate cake था। अच्छे तरीके से हमने शेप बाय शेप आपको दिखा दिया था कि कैसे काटना है। उसके बाद टॉटिंग करना स्टार्ट कर दिया था। स्प्रे मैं हर लेयर में करता ही करता हूँ शुगर सिरप से, बट दिखाता नहीं हूँ, तो इसका मतलब आप ये मत समझा करो कि स्प्रे नहीं करता हूँ। स्प्रे मैं सारे स्पॉन्ज में करता ही करता हूँ। इससे क्या होता है ना, थोड़ा सा मोइस्ट मतलब cake हो जाता है, थोड़ा सा बहुत ज्यादा सॉफ्ट हो जाता है ना, तो खाने में भी मजा आता है और बनाने में भी मजा आता है। फिर हमने अच्छे तरीके से टॉटिंग करना है। और गाइस एक, एक रिक्वेस्ट और है, आप लोग कमेंट करके जरूर बताया कीजिए कि cake कैसा लगा, अच्छा है या बुरा है, जैसा भी लगे आप लोगों को, आप लोग जरूर बताइए। मैं आप लोगों को कितने बार बोला हूँ कि आप लोग प्लीज बताया कीजिए कि कैसा लगा। अगर अच्छा लगा तो अच्छा बताओ, अगर बुरा लगा तो बुरा बताओ, या फिर आपके ऊपर है वो बताना जरूर। फिर हमने दूसरा लेयर ऐसी करके सिंपल तरीके से ही स्टेप बाय स्टेप करके एक एक लेयर बाय लेयर डाल डालकर टॉटिंग करते जा रहा हूँ। मैं हमेशा से फास्ट फॉरवर्ड मतलब फास्ट वीडियो कर देता था ताकि आप लोगों को इजीली समझ में आता था कि नहीं आता था। काफी लोग कमेंट करते थे कि भैया थोड़ा सा स्लो किया करो ताकि हम समझ ही नहीं पाते कि आप इस लेयर में क्या डाले हो, उस लेयर में क्या डाले हो। इसलिए तो मैं स्लो में थोड़ा सा बनाना शुरू कर दिया हूं ताकि आप लोगों को अच्छे से समझ आए। और मेरा टाइटल और थंबनेल देखकर आप लोगों को समझ में आ ही गया होगा कि कोई सा भी बना सकता है, मतलब कोई भी बना सकता है। जिस तरीके से मैं आप लोगों को बता रहा हूं, अगर यही आप तरीका इस्तेमाल करेंगे तो कोई सा भी Doll Cake आप बहुत ही इजीली बना पाएंगे। देख सकते हैं हमारा टॉटिंग ऑलमोस्ट कंप्लीट हो गया है। थोड़ा सा हाइटेड ज्यादा हो गया था, इसलिए मुझे बेस पे रखना ज्यादा ज्यादा इंपॉर्टेंट था, क्योंकि फिर स्टैंड पे आया ना, फिर जैसे रोजेस्ट वगैरह करूंगा तो जाहिर सी बात है शिफ्ट करूंगा बेस पे तो थोड़ा सा टेढ़ा मेढ़ा होने का चांसेस हो जाएगा, या फिर नीचे से रोजेस्ट वगैरह खराब होगा ही होगा। इसलिए अब इसको कर लेते हैं थोड़ा सा बेस पे शिफ्ट, उसके बाद फटाफट करते हैं। ज्यादा टाइम नहीं लगेगा बट मजा आने वाला है वीडियो में, आप लोग पूरा जरूर देखिएगा। मैं बार बार एक ही चीज बोलते रहता हूँ, पूरा मत देखिएगा। और चैनल पे नहीं तो गाइस सब्सक्राइब कर दिया करो यार, फ्री होता है, आपको पैसे नहीं लगते हैं सब्सक्राइब करने में, बस हमें बहुत ज्यादा मोटिवेशन मिलता है ताकि वीडियो बनाने में मजा आता है, ताकि आप लोगों को जब पसंद आता है इसलिए मजा आता है, तो प्लीज कर दिया करो। अब हमारा काम स्टार्ट हो चुका है। नीचे पहले दो लेयर हम डालेंगे रोजेस्ट का, लाइट पिंक है देख सकते हो आप लोग, और फिर उसके ऊपर व्हाइट से हम थोड़ा सा अजीब अजीब तो नहीं बोलते हैं, क्या बोलते हैं उसको, कल भी उल भी पता नहीं, बट <clears throat> अलग डिजाइन देने वाले हैं, इतना समझ जाओ। आप लोग वीडियो स्टार्टिंग में देख लिए होगे थोड़ा सा तो आपको समझ में आ ही गया होगा कि क्या बना रहा हूँ।
सो प्लीज़ वेट कीजिए और लास्ट तक ज़रूर देखिए। हमारा रोजेस्ट ऑलमोस्ट कंप्लीट हो गया है। हम, मैं इसको नोजल के बारे में बता देता हूँ। मैं ये नोजल जो यूज़ कर रहा हूँ रोजेस्ट के लिए वन एम नोजल यूज़ करता हूँ। वन एम सबसे बेस्ट नोजल है। <clears throat> वन एम हाँ वन एम वन एम सबसे बेस्ट नोजल क्यों है? क्योंकि रोजेस्ट वगैरह ना इसमें प्रॉपर बन जाता है मतलब खिलता है, दिखता है कि अच्छा से अच्छा ना दिखता है। तो इसलिए वन एम नोजल का आप भी इस्तेमाल करें ताकि पर रोजेस्ट में ही इस्तेमाल करें। हर cake में काफ़ी लोगों को मैं देखता हूँ, हर cake में वन एम नोजल घुसेड़ देते हैं। तो ऐसे में थोड़ा सा आपका लुक वगैरह खराब हो जाता है। जो चीज़ आपको पसंद आ रहा है, ज़रूरी नहीं है कि सामने वाले को भी पसंद आए। सो थोड़ा सा सामने वाले को भी देखना ज़रूरी होता है। अगर आपको cake, जैसे कस्टमर है, कस्टमर जो आपको फ़ोटो भेजेगा, वो तो जो फ़ोटो दिया है वही फ़ोटो लेगा मतलब वैसे ही cake लेगा ना। और हम लोग क्या करते हैं ना बीच बीच में कोई और नोजल से घुसेर कर जैसे तैसे करके कर देते हैं तो ये गलत चीज़ है। आप लोग जो कस्टमर को खुश करोगे तो भी वो नेक्स्ट टाइम से ऑर्डर दिया करेगा आपसे। तो I hope आप लोग समझ गए होंगे। अब देख सकते हो हमारा जिगजैग भी ऑलमोस्ट कंप्लीट होने वाला है, थोड़ा सा बचा हुआ है। फाइनल लुक बस आपके सामने आने वाला है, सो देखते जाओ, बस थोड़ा सा और बचा हुआ है। देख सकते हैं जैसे कि बस मैं जिगजैग जिगजैग बार बार इसलिए इसमें पाइपिंग बैग थोड़ा सा देख सकते हो ना, साइड के साइड में होल हो चुका है, क्योंकि पता नहीं क्यों बहुत ज़्यादा सरदर्दी करता है। पाइपिंग बैग इस बार ना अच्छा नहीं दिया है, जो जहाँ से मैं मंगवाता हूँ सामान उस बार का पाइपिंग बैग इस बार का अच्छा नहीं आया है। बस हमारा ऑलमोस्ट कंप्लीट हो गया। फिर हम ड्रेसेस पहना दिए हैं गर्ल्स को, मतलब इसको डॉल को, और फिर हमारा फाइनल लुक बस बचा हुआ है। मैं देख रहा था, ये चेक कर रहा था कि बीच बीच में कहीं ज़्यादा गैप तो नहीं हो गया, क्योंकि पिछले वाला cake और ये ये जो cake आया है ना मेरे चैनल से ही देखकर भाई ने ऑर्डर किया है कि ऐसा ही cake बना दो आप मेरे को, इसलिए मैं सेम बनाने की कोशिश कर रहा था। थोड़ा भी गड़बड़ नहीं होना चाहिए था, क्योंकि ऑलरेडी वो वीडियो मेरा देख चुका था, इसलिए। अब हम ऊपर का टॉप पहना देते हैं। टॉप भी ऑलमोस्ट कंप्लीट हो गया। आप लोग वीडियो को लास्ट तक देख लिए होंगे तो thank you so much, और मिलते हैं किसी नए वीडियो में। जब तक के लिए एंजॉय करो और शेयर करना मत भूलना गाइस। और आप लोगों से रिक्वेस्ट कर रहा हूँ हंड्रेड के करवा दो जितनी जल्दी हो जाए। बहुत ही अच्छा सरप्राइज की प्लानिंग कर रहा हूँ, सो प्लीज हंड्रेड के करवा दीजिए। और एम करते हैं कि इस महीने की लास्ट तक या अगस्त में हो जाए। अगर अगस्त में हो जाता है तो बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों को, प्लीज करवा दीजिए गाइस। मिलते हैं किसी नए वीडियो में, जब तक के लिए एंजॉय कीजिए और वीडियो पूरा देख कर जाना। मिलते हैं किसी नए वीडियो में, बाय।